हेलो दोस्तों, फिर एक बार आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज बेंगलोर के चन्नास्वामी स्टेडियम में यजमान RCB का मुकाबला मेजबान CSK के बीच चल रहा है। बेंगलोर भारत के सबसे अच्छे सिटी में से एक है। चले बेंगलोर का सफ़र करते हैं। आप सभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेंगलोर ने टॉस जीतकर बॉलिंग करना पसंद किया। चेन्नई को बैटिंग के लिए आमंत्रित किया। चेन्नई की ओर से गायकवाड़ कॉनवे की जोड़ी दाव का प्रारंभ करने मैदान में आए। बेंगलोर के सिराज और पर्नेल दोनों तरफ से बॉलिंग का मोर्चा संभाला। पर्नेल की तीसरी ओवर की दूसरी गेंद पर गायकवाड़ को तीन रन पर आउट किया, जब चेन्नई का स्कोर सिर्फ सोलह रन था। रहाणे जो अच्छे फॉर्म में है वो आए, कॉनवे के साथ मिलकर शानदार आतशबाजी चालू कर दी। रहाणे जब बोल्ड हुए बीस बॉल पर सैंतीस रन बनाकर, तब चेन्नई नब्बे रन पर पहुंचा। रहाणे के आउट होते ही दुबे आए। अब कॉनवे के साथ दुबे थे, मगर आतशबाजी में कोई फर्क नहीं पड़ा। अब कॉनवे की बारी आई आउट होने की। कॉनवे को हर्षल पटेल ने बोल्ड मारा। जाते जाते पैंतालीस बॉल पर तेरासी रन बनाए। चेन्नई का स्कोर तीन विकेट के नुकसान पर एक सौ सत्तर रन बन चुका था। दुबे के साथ रायडू आए। छह बॉल की छोटी सी इनिंग खेला, मगर बाईस रन का योगदान दिया। जाडेजा ने दस रन बनाए, मोइन अली उन्नीस रन बनाए नौ बॉल पर, जो आउट नहीं हुए। आज चेन्नई के सभी बैटर बेहतरीन खेले, जिसकी वजह से छः विकेट पर दो सौ छब्बीस रन का बड़ा स्कोर खड़ा कर पाए। बेंगलोर की तरफ से सभी बॉलर ने एक एक विकेट लिया। अभी सभी बॉलर साधारण प्रदर्शन कर पाए। अब बारी थी RCB के बैटरों की। कोहली और डुप्लेसिस फॉर्म में देखते हुए लग रहा है कि दो सौ सत्ताईस रन का टारगेट बेंगलोर आसानी से पार करके जीत हासिल कर सकता है। कोहली और डुप्लेसिस टारगेट अचीव करने मैदान में आए। आकाश सिंह ने बेंगलोर को सबसे बड़ा झटका लगाया पहले ही ओवर में चौथे बॉल पर। महान बैटर कोहली को छह रन पर वापस भेजने का कॉल दिया। अभी तो कोहली पहले पूरा पहुंचे ही नहीं थे, वहां लैम्ब्रोड को आउट होने पर देश पांडे ने मजबूर किया बिना कोई रन बनाए। डुप्लेसिस के साथ जोड़ मैक्सवेल मैदान में आए। दुनिया के जाने माने बैटर, कभी भी सोचा भी ना हो ऐसी पारी खेलकर सबको चौंका देने में माहिर। आज बेंगलोर की इज्जत इन दोनों के हाथ थी। डुप्लेसिस और मैक्सवेल ने मिलकर बेंगलोर के भरोसे को टूटने नहीं दिया और दोनों ने धमाकेदार खेल चालू किया। सभी बॉलरों के एक एक बॉल को बड़ी निर्दयता से मारते रहे। देखते ही देखते छठी ओवर में पचास रन की partnership की।
और आतशबाजी चालू रखी। डुप्लेसिस मैक्सवेल ने मिलकर बेंगलोर को 100 रन का स्कोर खड़ा कर दिया। डुप्लेसिस ने सिर्फ 23 बॉल पर अपना 50 पूरा किया। कैप्टन बतौर अच्छी जिम्मेदारी निभा रहे। अब बारी थी मैक्सवेल की, वो क्यों पीछे रहते। उन्होंने भी अपनी हाफ सेंचुरी पूरी की 24 बॉल पर, सेंचुरी की partnership भी की। अब बेंगलोर अच्छी स्थिति में आ गया। धोनी जो बिल्कुल लाचार थे डुप्लेसिस और मैक्सवेल के सामने, वही एकाएक महेश के बॉल पर मैक्सवेल ने धोनी को कैच दे दिया। इस तरह मैक्सवेल के रूप में चेन्नई को बहुत बड़ी सफलता हासिल हुई। मैक्सवेल ने 36 बॉल पर 76 रन बनाया। बेंगलोर का 3 विकेट के नुकसान पर 141 रन स्कोर था। अब बेंगलोर को 86 रन चाहिए। अगर बेंगलोर का बैट इस तरह चलता रहा तो धोनी का कोई भी प्लान बेंगलोर को जीतने से रोक नहीं सकेगा। डुप्लेसिस को अब सपोर्ट करने अहमद आए। देखते हैं अहमद कितना जोर लगाते हैं। आखिर में वही हुआ जिसका डर था। जैसे ही मैक्सवेल आउट हुए, डुप्लेसिस का रिदम टूटा और 33 बॉल पर 62 रन बनाकर आउट हुए। 14 ओवर में एक सौ उनसठ रन बनाए बेंगलोर ने, यानी 36 बॉल पर 58 रन बहुत बड़ी बात नहीं थी जीतने के लिए। फिर भी अब कोई बड़ा भरोसे वाला बैटर बेंगलोर के पास बचा नहीं था। दिनेश कार्तिक अच्छा खेल रहे थे ज़रूरत के हिसाब से, मगर अपने आप को क्रीज पर ज़्यादा समय रोक नहीं पाए बेंगलोर की जीत के लिए और 28 रन बनाकर देशपांडे का शिकार बने। उसके चलते दूसरी ओवर में अहमद भी जल्दी जल्दी आउट हुए, जो बेंगलोर के लिए खास कुछ नहीं कर पाए। सातवीं विकेट बेंगलोर की 19वीं ओवर में एक सौ सत्तानवे रन पर गिरी। आसान लगने वाली जीत अब लास्ट ओवर में मुश्किल बन चुकी थी। 6 बॉल पर 19 रन चाहिए। प्रभु देसाई ने अच्छी कोशिश की, एक छक्का भी लगाया। अंतिम ओवर में सिर्फ 9 रन बना पाए। बेंगलोर ने जी जान लगाकर कोशिश की जीतने के लिए, मगर चेन्नई 8 रन से जीत गया।